हम लोग सीखेंगे कि लास्ट एक्सपायरी में जैसा हम लोगों को पैसा डबल वाला जैकपॉट ट्रेड मिला था, कल के दिन उस ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई करना है, उस ट्रेड के पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो bank nifty का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप यहाँ पर देखोगे डेली चार्ट में जो डाउन ट्रेंड लाइन बना हुआ है, ये ट्रेंड लाइन का अभी भी हम लोगों को डेली चार्ट के ऊपर ब्रेकआउट नहीं मिला है और ऊपर की लेवल में अभी ये रेजिस्टेंस जोन के करीब मार्केट आ चुका है। अगर कुछ लोग वीडियो देख के बोलेंगे कि ये बुलिश इनगल्फिंग कैंडल है तो ये बिल्कुल नहीं है। इसके पीछे के क्राइटेरिया मैंने अपने प्लेलिस्ट में जो कैंडलस्टिक का वीडियो बनाए हुए हैं वहाँ पर डाले हुए हैं, आप चेक करके मुझे बता दीजिए कि ये बुलिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न क्यों नहीं है। कमेंट सेक्शन में आप मुझे आपका आंसर बता दीजिए। अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि कल के दिन मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है। सबसे पहले ओवरऑल अगर डेली चार्ट के ऊपर जो डाउन ट्रेंड बना हुआ है उसके डायरेक्शन में हम लोगों को ट्रेड लेना है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो मार्केट जो है वो ये जो रियल बॉडी है इसके 50% के नीचे मतलब 41,400 के नीचे अगर ओपन हो जाता है तो मार्केट में एक निगेटिव सेंटीमेंट डेवलप हो जाएगा और वहाँ से मार्केट नीचे आने की प्रोबेबिलिटी है। उस केस में हम लोग 41,400 का जो पुट है वो 41,400 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। लेकिन ग्लोबल मार्केट में हम लोगों को उस तरीके का बिहेवियर आज रात को दिखना चाहिए और कल अपना मार्केट गैप डाउन के साथ ओपन होना चाहिए, तभी ये प्रोबेबिलिटी काम करेगी। ऊपर की साइड में अगर आप देखोगे तो मार्केट यहाँ पर जो हाई बन चुका है, इस हाई को अगर निकलता भी है तो मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड जोन में फंसने की हाई प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि मल्टीपल बार मार्केट यहाँ पर जाके आ चुका है। तो हमारे लिए कल के दिन का ट्रेड बहुत ही कॉशियसली करना पड़ेगा। कल के दिन ऑप्शन का वीकली एक्सपायरी है। इस एक्सपायरी में अगर आप देखोगे तो आज के दिन लास्ट आवर में जो मोमेंटम आया था उसकी वजह से अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट का डेटा बिल्डअप हो चुका है और शॉर्ट कवरिंग का रैली आज ही हम लोगों को देखने को मिल चुका है। तो कल के मॉर्निंग सेशन में बड़ा कोई शॉर्ट कवरिंग का रैली हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ये आप पकड़ के चलिए। अभी इंट्राडे के चार्ट के ऊपर हम लोग सीखेंगे कि कौन सा बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हम लोगों को पंद्रह मिनट चार्ट में आ सकता है। तो अभी आपके सामने मैंने पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। तो कल के दिन पंद्रह मिनट के चार्ट में मार्केट अगर इकतालीस हज़ार तीन सौ के लेवल के करीब गैप डाउन ओपन होकर इस तरीके का कोई हैमर कैंडल पैटर्न या इस तरीके का पैटर्न बनाता है तो उस केस में हम लोग इकतालीस हज़ार तीन सौ का जो कॉल है वो इकतालीस हज़ार तीन सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा पहला टारगेट जो निकल के आएगा वो पहला टारगेट इकतालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के करीब का निकल के आ रहा है। मार्केट अगर इसी जोन में ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे मार्केट एक रेंज बाउंड मोमेंटम दिन भर के लिए दिखा सकता है, तो कोई बड़ा एक ट्रेड हम लोगों को कल के दिन नहीं मिलेगा। मार्केट में यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन डेवलप किया हुआ है। इस ट्रेंड लाइन को अगर मार्केट ब्रेक करके नीचे आता है तो यहाँ पे हम लोगों को एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है, लेकिन उससे पहले मार्केट इस लेवल के ऊपर मतलब इकतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहिए और फिर इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करना चाहिए। तो वहाँ पे हम लोगों को बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा और वहाँ पे एक लॉन्ग अनवाइंडिंग का फॉल हम लोगों को देखने को मिल सकता है।
इस केस में हम लोग इकतालीस हज़ार पाँच सौ के पुट को बाय कर सकते हैं और वहाँ पे हमारा जो टारगेट निकल के आ रहा है वो इकतालीस हज़ार तीन सौ का टारगेट नीचे की साइड में हम लोगों को निकल के आ रहा है। ये सभी ट्रेड में साठ से सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। लेकिन यहाँ पे मार्केट को थोड़ा कंसोलिडेट होना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे फिर ओपन इंटरेस्ट का डेटा जितना ज़्यादा बिल्टअप हो जाएगा उतना ज़्यादा लॉन्ग अनवाइंडिंग का फॉल हम लोगों को देखने को मिलेगा। अगर कल के दिन मार्केट डायरेक्टली इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपन होता है तो यहाँ पे कॉशियसली ओपन इंटरेस्ट के डेटा को और प्राइस एक्शन को देख के ट्रेड करना पड़ेगा। जो भी बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। अभी देख लेते हैं कि निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो डेवलप हो चुका है और हमें कौन से लेवल के ऊपर बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि ऊपर की साइड में मार्केट ने सत्रह हज़ार आठ सौ का जो लेवल है उसको एज रेजिस्टेंस की तरह डेवलप किया हुआ है और नीचे की साइड में सत्रह हज़ार छः सौ का जो लेवल है उसको एज ए सपोर्ट की तरह मार्केट ने डेवलप किया हुआ है। कल के दिन मतलब जो हम लोगों को पहला सेशन मिला था वहाँ पे एक शूटिंग स्टार कैंडल डेवलप हो चुका था, तो उसी कैंडल में मैंने आपको बता दिया था कि मार्केट अगर इस लेवल के नीचे आता है तो नीचे की साइड में 600 तक का टारगेट हम लोगों को देखने को मिल सकता है। ग्लोबल मार्केट में क्या होगा, जो जेरोम पावेल की वो स्टेटमेंट की वजह से इंटरेस्ट रेट में जो बढ़ोतरी होने की आशंका है उसकी वजह से डाउ जोन्स में हम लोगों को अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली और उसका रिपल इफेक्ट दुनिया भर के मार्केट में मॉर्निंग में था, उसी को हम लोगों ने यहाँ पर ट्रेड किया। फिर उसके बाद मार्केट ने ये जो एक रेंज बनाया हुआ है, ये रेंज हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। जो लोग ऑप्शन सेलिंग में काम करते हैं उनके लिए एक्सपायरी के पहले इस तरीके का रेंज बनना मतलब बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी रहता है। अगर आपको ऑप्शन सेलिंग के बारे में ज़्यादा सीखना है तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता दीजिए। अभी तक मैंने YOUTUBE के ऊपर उसका एक भी वीडियो नहीं डाला हुआ है, तो हम लोग एक छोटा सा बेसिक वीडियो बना के उसमें डाल सकते हैं। अभी यहाँ पे बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कब मिलेगा, तो मार्केट अगर ऊपर की रेजिस्टेंस लेवल की तरफ या नीचे के सपोर्ट की लेवल की तरफ आ जाएगा तो हम लोगों को बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। इसके पीछे का लॉजिक क्या है, अभी कुछ लोगों ने मतलब यहाँ पे सत्रह हज़ार आठ सौ के कॉल जो रहेंगे वो राइट करके रखे होंगे और नीचे की साइड में सोलह हज़ार छः सौ के जो सत्रह हज़ार छः सौ के जो लेवल है वहाँ पे पुट राइट करके रखे होंगे। तो उतने सभी लोगों का यही नज़रिया रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मार्केट इस रेंज में स्पेंड करे, तो यहाँ पे हम लोगों को कल के दिन इसी जोन में बहुत साइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। मतलब क्या, मार्केट आपको अपसाइड का भी मोमेंटम दिखाएगा और फिर उसके बाद डाउन साइड का भी मोमेंटम दिखाएगा। मार्केट ट्रेंडी कब हो सकता है, इसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि इस रेंज में मार्केट कितना टाइम स्पेंड करता है और टाइम के साथ साथ मार्केट में ओपन इंटरेस्ट का डेटा कितना डेवलप हो जाता है। जब तक आपको इसका ओपन इंटरेस्ट के डेटा का क्वांटिटी नहीं पता चलेगा तब तक जो ब्रेकआउट आएगा वो स्ट्रॉन्ग आएगा, वीक आएगा, वो हम लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते। यहाँ पर मार्केट कितना टाइम स्पेंड करेगा उसके ऊपर डिपेंड रहेगा कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा कितना बिल्टअप हो जाता है। अगर आफ्टरनून सेशन में यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है तो वो बेटर ब्रेकआउट रहेगा। वो लेवल कौन सा रहेगा ये समझने के लिए हमें पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा।
अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये आपके सामने 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। bank nifty के 15 मिनट के चार्ट में अगर आप देखोगे तो मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि यहाँ पे इतना मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी है। ये इनिशियल वाला मोमेंटम अगर आप देखोगे जो आपको एक पैंतालीस के बाद देखने को मिल चुका है, इसमें एच बैंक ने बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं किया। ज़्यादातर मोमेंटम जो आया हुआ था वो आईसीआईसीआई बैंक और एक्सिस बैंक की तरफ से आया हुआ था और लास्ट में जो मोमेंटम आया था वो प्योरली आईसीआईसीआई बैंक की मोमेंटम से आया था। एचडीएफसी बैंक में कुछ भी पार्टिसिपेशन यहाँ पे हम लोगों को देखने को नहीं मिला। अभी अगर आप निफ्टी का चार्ट देखते हो तो निफ्टी के चार्ट में आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि मार्केट ने ऊपर एक रेंज बनाया हुआ है, नीचे एक रेंज बनाया हुआ है और इन बिटवीन मार्केट क्लोज हो चुका है। तो ये हमें क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि एक रेंज बाउंड सिनेरियो डेवलप हो चुका है। मार्केट को इधर अपसाइड के लेवल की तरफ कंसोलिडेट करके फिर ब्रेकआउट देना चाहिए या फिर नीचे वाले सपोर्ट लेवल को कंसोलिडेट करके ब्रेकआउट देना चाहिए, तभी एक बड़ा मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी है। अदरवाइज यहाँ पे मार्केट कल के दिन पूरा रेंज बाउंड रहने की ही उम्मीद हम लोगों को देखने को मिल सकती है। मार्केट अगर बड़े गैप अप गैप डाउन के साथ ओपन हो जाता है तो प्राइस एक्शन को देख के हम लोग डिसीजन ले लेंगे कि कौन सा ट्रेड लेना है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात सीख लेते हैं कि कल की एक्सपायरी में जैकपॉट ट्रेड को किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। जब भी हम लोग जैकपॉट ट्रेड के लिए जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात रहती है कि हम लोगों को कम से कम डेढ़ बजे तक का वेट करना पड़ता है। डेढ़ बजे के बाद हम लोग देखेंगे कि हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कौन से स्ट्राइक प्राइस के ऊपर बन चुका है। मान लो कि इकतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन चुका है और ये हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बन चुका है ये पुट की साइड में बन चुका है। तो यहाँ पे मार्केट में अगर इस लेवल को मार्केट डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो ऊपर के लेवल पर जितने भी लोगों ने बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे वो बाय करने वाले ऑटोमेटिकली यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे और अगर वो लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाते हैं तो उनके पास सिर्फ और सिर्फ साढ़े तीन बजे तक का समय रहता है अपने पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करने के लिए। तो अपने बाय के पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करने के लिए यहाँ पे सेल का ऑर्डर पंच करेंगे। इसमें से कुछ लोग ऐसे रहेंगे जो आपके लॉस को रिकवर करने के लिए डबल क्वांटिटी के साथ सेल का ऑर्डर पंच करेंगे और जो हमारे जैसे लोग हैं जिनको प्राइस एक्शन का बेनिफिट लेना है वो भी यहाँ पे प्राइस एक्शन का बेनिफिट लेने के लिए सेल का ऑर्डर पंच करेंगे। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, मार्केट में जो है वो सेल का एक बड़ा ऑर्डर फ्लो डेवलप हो जाएगा। ये बड़ा ऑर्डर फ्लो ही मार्केट में क्विक और फास्ट मोमेंटम ला सकता है। तो इसी क्विक और फास्ट मोमेंटम को अगर हम लोगों को ऑप्शन में बेनिफिट लेना है तो हम लोग out of the money option को ट्रेड करेंगे जिसका प्रीमियम पंद्रह से लेके बीस रुपए के बीच में रहेगा। उसका स्टॉप लॉस जो है वो मात्र पाँच रुपये का रखेंगे और टारगेट कैसे कैलकुलेट करना है इसका YOUTUBE के ऊपर वीडियो आप जाके देख सकते हो। तो ये best trading opportunity jackpot trade वाला जैसे ही डेवलप हो जाएगा मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा जिसका लिंक वीडियो के नीचे मैंने डाला हुआ है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.